हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है और आज की वीडियो में हम बात करेंगे longifene ds सिरप के फ़ायदे के बारे में कि जो लॉन्गिफिन सिरप डीएस क्या है, इसके क्या बेनिफिट्स होते हैं, इसको कैसे यूज़ करना है और इसका मार्केट प्राइस क्या है। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं जो longifene ds सिरप है इसके इंग्रेडिएंट्स की हम बात करते हैं। तो दोस्तों इसमें जो दे रखा है ब्यूक्लिजन हाइड्रोक्लोराइड 12 मिलीग्राम में होता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं longifene ds जो सिरप होता है इसके हम फ़ायदे की बात कर लेते हैं कि अगर इसको यूज़ करते हैं तो हमें इससे क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। दोस्तों अगर दोस्तों फ़ायदे की बात की जाए तो ये एंटी हिस्टामिन ग्रुप की मेडिसिन होती है। जैसा कि जिन लोगों में यानी कि वर्टिगो की प्रॉब्लम्स हो जाती है या मोशन सिकनेस हो जाता है, एलर्जी डिसऑर्डर हो जाते हैं, तो ऐसी कंडीशंस में अगर आप longifene ds सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको बहुत सारे फ़ायदे और भी मिल सकते हैं। जैसा कि लोग दोस्तों भूख की कमी हो जाती है, बच्चों में क्या या बड़ों में क्या बहुत ज़्यादा भूख की कमी हो जाती है, तो उस कंडीशंस में क्या होता है कि longifene ds सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो ये भूख को इंक्रीज़ करती है। इसी के साथ साथ में कुछ नौजवानों में क्या या बड़ों में क्या, बच्चों में क्या उल्टी की समस्या जैसी हो जाती है, तो उस कंडीशंस में क्या होता है कि वॉमिटिंग वगैरह बहुत ज़्यादा होती है, तो अगर आप यानी कि longifene ds सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो ये उल्टी के लिए काफ़ी अच्छा रिजल्ट होता है। और भी जैसे समस्या होती है, जैसा कि जिन बच्चों में माइग्रेन की प्रॉब्लम्स हो जाती है, तो माइग्रेन की समस्या में अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं कि longifene ds सिरप का, तो काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट आता है। किसी प्रकार से जैसे अल्टीगिरिया हो जाती है या अल्टीगिरिया की पित्ती वगैरह उछल आती है, तो उस कंडीशंस में भी अगर आप longifene ds का इस्तेमाल करते हैं तो इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट होता है। दोस्तों बात की जाए जैसा कि पित्त की समस्या होती है या गैस्ट्रिक पेन होता है, उस कंडीशंस में भी आप इसका यूज़ करेंगे लॉन्गिफिन का, तो इसमें भी काफ़ी अच्छा रोल होता है। यानी कि कंजंक्टिविटी वगैरह हो जाती है या फिर सर दर्द रहता है, तो उस कंडीशंस में अगर आप इस longifene ds का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। दोस्तों जान लेते हैं दोस्तों ये क्या एक मैनकाइंड फार्मा कंपनी का बना हुआ ये प्रोडक्ट होता है जो कि longifene ds के नाम से जाना जाता है। अब दोस्तों जान लेते हैं इसकी सावधानियाँ क्या हो सकती हैं, अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो इसमें हमें क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। जैसे कि दोस्तों जिन लोगों को ग्लूकोमा की शिकायत होती है तो उस कंडीशंस में क्या होता है कि longifene ds सिरप का कभी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। हार्ट डिजीज़ है अगर आपको तो उस कंडीशंस में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, या फिर लिवर डिजीज़ है यानी कि लिवर की समस्या है तो उस कंडीशंस में क्या होता है longifene ds का आप यानी कि डॉक्टर की परामर्श से इस्तेमाल करना चाहिए। फिर किडनी डिजीज़ है, प्रेग्नेंट लेडीज़ है, या फिर वो लेडीज़ जो ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं, तो उस कंडीशंस में क्या होता है कि आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए, उसके बाद इसका इस्तेमाल कराना चाहिए। जान लेते हैं इसके डोजेस के बारे में कि इसकी डोजेस क्या होती हैं। डोजेस ये है कि अगर आपके अपने बच्चे को पिलाते हैं तो यानी कि ढाई से पाँच एम एल सुबह शाम आप खाना खाने के बाद इस्तेमाल करा सकते हैं। और बड़ों में इस्तेमाल कराने के लिए क्या है यानी कि पाँच से दस एम एल सुबह शाम आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दोस्तों जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं। अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको क्या साइड इफ़ेक्ट मिल सकते हैं। हम इसके साइड इफ़ेक्ट की हम बात करें तो जैसे नींद ना आना, ड्राइनेस माउथ हो जाता है, वॉमिटिंग वगैरह हो सकती है या डिजीनेस वगैरह हो सकता है या यानी कि वेट गेन हो सकता है, इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो कभी भी अगर आप इससे भी और एक्स्ट्रा कोई साइड इफ़ेक्ट अगर आप देखते हैं तो सबसे पहले आपको चाहिए किसी डॉक्टर से परामर्श लें, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए। अब दोस्तों लास्ट में मैं एक बार आपको बता दूं कि इस लॉन्गिफिन सिरप यानी कि दो जो कि 200 सौ एम एल की बॉटल में आ, होता है और इसके मार्केट प्राइस की अगर हम बात करें तो मार्केट प्राइस की अगर बात की जाए तो इसका मार्केट प्राइस है एक सौ अड़तीस रुपये सोलह पैसे है, जो कि मैनकाइंड फार्मा कंपनी का बना हुआ प्रोडक्ट होता है। आप किसी भी मेडिकल स्टोर से आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, जाना माना ब्रांड है, हर किसी मेडिकल पे आपको उपलब्ध रहेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये मेरी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।